महराजी के स्रीचर्णों में कोटी गोटी प्रणाम महराजी महराजी हमारे सास्त्रों के अनुसार हमारी जो धार्मिक मान्यताय आज चली आ रही है और जो हम सुनते आ रहे हैं कि सब्ता के सातों दिन का विशेष अपना-पना महत्व होता है भग्वान सिव का सोम वार तुसनी महराज का सनी वार ऐसे में प्राचिन मानेताय आती रही है देखी गई है बालों को कटवाने को लेकर या दाड़ी बनवाने को लेकर तो पुझिस्री महराजी से हम जानना चाहेंगे कहा जाता है कि अगर हम ब्रहस्पतिवार मंगलवार को बाल कटवाएं तो अलपा आयू हो जाता है असुभ माना जाता है बुद्वार सुक्रवार को सुभ माना जाता है तो महराजी से जानना चाहेंगे कि ये कौन-कौन से दिन सुब होता है, बालों को कटवाने को लेकर और महाराच जी हमारी परंपरा में देखा गया है कि जब घर में कोई हमारा गोतिया यसे अपना कोई देथ करता है, ऐसे में बाल मुलन करवाय जाता है तो इसका महत्व क्या है महाराज जी जानना चाहेंगे और एक विश्यस जो अभी हमारी कुछ दिर पहले एक माता पुछी हमारे ही घर में तीज के दिन हमारे चचा जी का देहांत हो गया था, स्वर्वास हो गया था उस दिन से लगतार चार-पांच बरसों से हमारी वाइब जो इस ब्रत को करना को बहुत ही शुकर रहती है लेकिन समाजिक ब्यवस्था जो चली आ रही है उसके कारण नहीं कर पाती है अगर आपका आपका स्री मुख से अगर जो सुन लेंगे तो साइद हमारे परिवार वाल तो आप वो ब्रत करना न छोड़िये एक अदसी के दिन कोई मरे अश्टमी के दिन राम नवमी के दिन या अन्यतितियों के दिन बही मरने वाला तो मर ही गया छोड़ना है तो बुराईया छोड़िये आपके अंदर बुराईया है या नहीं हैं करोणों है लेकिन वो नहीं छोड़ते एका दसी छोड़ दो क्या फायदा एका दसी छोड़ने से कर लो न शास्त्र कहते हैं एका दसी सरवस्रेष्ठ बरत है उससे करना चाहिए राम नवमी स्रेष्ठ बरत है krisna जनमाश्ट में स्रेष्ठ है करो छोड़ना है कि दूराई आ चाचा ताउ, पिता, दादा, सास, ससुर तो मरेंगी कभी ना कभी, हम और आप भी तो मरेंगी कभी ना कभी ठीक है, इसलिए ये सब गलत मानने ताएं है, सास्त्रम ऐसा कहीं नहीं लिखा कि आप एक अदसी के दिन कोई मर जाए तो एक अदसी करना छोड़ दो, कहीं नहीं लिखा लोग करते हैं मनमानी करते हैं, ये मनमाना क्रम है, लिखा कहीं नहीं ठीक है? बाल बुधवार को ही कटवाएं जो तिथी उपयुक्त बताई गई है उन दिनों ही कटवाएं इसका बहुत सामान रूप से तो समझ में नहीं आता पर ये साइंटिफिक इनका बहुत बड़ा रीजन है क्योंकि शरीर के प्रतेक अंग का किसी ना किसी देवता से देवता मान्यता ऐसी है कि वो देवता नाराज हो जाते हैं इसलिए उन्हें नाराज ना करें के जो तिथी उपयुक्त कही गई है उन्हें तिथियों में बाल लाड़ी कटवाएं नाखुन नाखुन कटवाने का भी हाँ वो सब विधान हमारे यहां सोचिए कितना किस दिन क्या करें किस दिन क्या ना करें तो जो तिथियां बताई गई हैं जिसके लिए वस वही तिथियों पर वो काम करें क्योंकि बाल कटवाना ही है तो वो तिथी पर गटवाएं जो उपयुक्त हैं महाराजी तहीं राधे राधे राधे